नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों बहुत से कॉमन क्वेरी आते हैं, क्या मैं NSE बाय करके BSE पे Same Day Sell कर सकता हूं, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? तो देख लेते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले जो है SBI securities mobile app जो है उसको आप लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद ये आपका वॉच लिस्ट है। मैं H D F C life add कर रहा हूँ, वो आपको दिखा दूंगा। एच डी एफ सी ये आपको वॉच लिस्ट है, लाइफ यहाँ पे आ गया। दो एक्सचेंज है, NSE और BSE, national stock exchange, Bombay stock exchange. आप किसी पे बाई सेल कर सकते हो। मान लो मैं NSE ऐड कर रहा हूँ, मैंने प्लस के साइन पे क्लिक किया, ब्लू टिक आ गया, मतलब ऐड हो चुका है। अब मैं बैक कर रहा हूँ, यहाँ आपका H D F C life दिख रहा है। इसको मुझे बाई करना है NSE पे और सेल करना है BSE पे। मैं इंट्राडे करके देखता हूँ, डिलीवरी तो आप कर नहीं सकते, तो इंट्राडे ही होगा मेनली। होल्डिंग में अगर आपका स्टॉक नहीं है तो आप जो है होल्डिंग में सेल नहीं कर सकते, तो इंट्राडे ही हो पाएगा। तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया, NSE बाई कर रहा हूँ मैं, बाई। यहाँ से आप मार्केट डेप्थ देख सकते हो। मार्केट डेप्थ मतलब ऑफर प्राइस में सेलर प्राइस, बिड प्राइस में तो बायर प्राइस, और ये आपका हाई लो दिख जाएगा। यहाँ पे देखो डिफरेंस बहुत कम का है, टेन पैसे का है, फिफ्टीन पैसे का है, तो लिक्विड स्टॉक है। इसको आप मार्केट में बाई सेल कर सकते हो। मैं इसको बैक कर दे रहा हूँ। बैक करने के बाद क्वांटिटी मैंने वन पुट किया यहाँ पे, और डिलीवरी की जगह मैंने इंट्राडे चूज़ किया। इंट्राडे की जगह उसके फिर मोड पे मैं आता हूँ। मोड पे आने के बाद डे ऑप्शन है। डे मतलब नाइन फिफ्टीन से लेके थ्री थर्टी तक आपका ऑर्डर वैलिड रहेगा अकॉर्डिंग टू मार्केट। यहाँ पे आईओसी मतलब होता है इमीडिएट ऑर्डर कैंसिल, समझ गए? तो ये आपको नहीं पुट करना, डे ही रखना है। बाई के ऑप्शन पे क्लिक करो। यहाँ पे इंटर प्लेस, ओके क्वांटिटी पूछ रहा है तो क्वांटिटी मान लो मैं वन कर रहा हूँ, क्वांटिटी प्लेस कर दिया। बाई के ऑप्शन पे क्लिक किया, कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक किया। यहाँ पे देख लो आपका ऑर्डर जो है बाई हो चुका है, सक्सेस हो चुका। गो टू ऑर्डर बुक पे आ जाओ। ऑर्डर बुक पे आने के बाद यहाँ पे आपको H D F C life executed हो चुका है। ट्रेड बुक में जाकर कंफर्म कर लो। ट्रेड में आके आपको H D F C life buy हो चुका है इंट्राडे। इंट्राडे में बस एक चीज ध्यान रखना, जो भी आप बाई सेल करते हो पोजीशन आपको जीरो करना है। जीरो मतलब सेम आपको यहाँ पे आपको जीरो करना है। आता हूँ मैं टुडे पोजीशन में। इसके बाद आ जाओ आप टुडे पोजीशन में। जैसे ही आप आओगे इंट्राडे में जो भी आप बाई सेल करते हो, यहाँ पे ध्यान रखना कि आपको जो है पोजीशन ऐसा करना है, बिल्कुल ऐसा करना है। डिलीवरी में आपको माइनस टू दिखेगा, कुछ भी मत करना, इसको ऐसे ही छोड़ दो। डिलीवरी वाले को कोई दिक्कत नहीं है। और आपको पैसे आपके बैंक अकाउंट में चाहिए तो जो भी प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है उससे मतलब ही नहीं है आपको, ऐसे ही छोड़ दो आप उसको। सिंपल समझ गए। इंट्राडे है तो उसको आपको ऐसे करना है, सिंपल। यहाँ पे मैंने बाई किया हुआ है। किस पे मैंने बाई किया हुआ है? मैंने बाई किया हुआ है NSE पे। अगर मान लो मैं NSE बाई कर रहा हूँ, NSE पे मैं सेल करूंगा तो मेरा यहाँ पे ऐसा हो जाएगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ मैं BSE पे सेल करके देखता हूँ क्या हो रहा है। सिंपल टर्म है। मैंने क्या किया, इस पर क्लिक किया। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, ऐड मोड का मतलब होता है आपने बाई किया है तो और बाई करो, सेल किया है तो और सेल करो। स्क्वायर ऑफ के ऑप्शन में मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक कर दिया, इंट्राडे ही रहेगा। देखो मैं यहाँ पे एक्सचेंज चूज कर रहा हूँ BSE, BSE चूज कर लिया। डिलीवरी इंट्राडे क्वांटिटी वन है। मोड के ऑप्शन पे आ जाओ, मोड के ऑप्शन में डे ही रहेगा। सेल के ऑप्शन पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे देखो इंट्राडे वन मार्केट, यहाँ कंफर्म के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया कंफर्म के ऑप्शन पे, यहाँ पे ऑर्डर आपका प्लेस हो चुका है, सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पे गो टू ऑर्डर बुक पे जाओ।
जैसे ही मैं ऑर्डर बुक पे जा रहा हूँ, यहाँ पे देख लो NSE में बाई किया है मैंने, BSE पे सेल किया है, वन क्वांटिटी बाई किया है, वन क्वांटिटी सेल किया है मार्केट मार्केट में। ट्रेड पे आ जाओ, ट्रेड पे कंफर्मेशन ले लो आप कि हाँ H D F C life B S E में सेल किया है। टुडे पोजीशन पे आ जाओ। जैसे ही टुडे पोजीशन पे आओगे, यहाँ पे देखो आपका H D F C life जो है वो स्क्वायर ऑफ हो चुका है। तो दोस्तों आप जो है NSE में बाई करके BSE पे सेल कर सकते हो SBI Securities में। ये जो है दूसरे ब्रोकर अलाउ नहीं करते, लेकिन SBI Securities अलाउ करता है। मैं वीडियो बना के डालता रहूँगा सेम टू सेम हर ब्रोकर का, जो भी आपका होगा वो देख लेना। पहले अलाउ नहीं था, अभी जो है अलाउ है, बहुत अच्छी बात है। आप किसी भी एक्सचेंज पे सेल कर सकते हो जहाँ भी आपको अच्छा प्राइस मिलता है Same day. NSE buy करो, BSE पे सेल करो। मैंने लाइव एग्जांपल बता रखा है। यहाँ पे देखो क्वांटिटी ऐसा हो गया, मतलब इंट्राडे है आपको तो ऐसा ही करना है। ये भी इंट्राडे शॉर्ट सेलिंग था तो मैंने इसको जीरो कर दिया। ये डिलीवरी वाले में कुछ नहीं करना आपको, डिलीवरी ऐसे ही छोड़ दो। और आपको पैसे चाहिए बैंक अकाउंट में तो ऐसे ही छोड़ना है आपको। यहाँ भी देखो मैंने इंट्राडे किया हुआ था, इंट्राडे है तो मैंने इसको कर दिया। तो दोस्तों जो है मैंने क्लियरली आपको बता रखा है, सिंपल बता रखा है आपको, आप जो है NSE बाई करके BSE पे SBI Securities में सेल कर सकते हो। ये जो है ऑथराइज है, बिल्कुल आप कर सकते हो। मैंने बता रखा है NSE मैंने बाई किया था H D F C life NSE पे और सेल किया था BSE पे। तो सिंपल है, मैं बता दिया हूँ आपको, आप NSE बाई करके BSE पे सेल कर सकते हो। SBI Securities में कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है मैं नाइट को एट पी लाइव आता हूँ, वहाँ पर आके पूछ लेना। Social media site Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।